मैंने एक काम कर, यहाँ बैठ जा।
साथियों जय भीम। माफी चाहता हूं कि मैं लाइव नहीं आ पाया जल्दी, नेशनल दस्तक पर इंटरव्यू था हमारा भी। तो साथियों जितने भी साथी है सभी साथी पहले तो ऑनलाइन जुड़ने का काम करेंगे, जितने भी साथी जुड़ जाएं ऑनलाइन, और जुड़ने के बाद में सभी भाई लोग वीडियो को शेयर करें। साथियों जिस प्रकार से ऊना के बाद जो गुना का जो कांड हुआ है, जहां पर हमारे दलित भाइयों को सरकारी जमीन पर खेती करने पर सरकार के द्वारा उनसे जमीन छीनने का जो काम किया गया, उनको मारा गया है, उस चीज को लेकर मैं कल भी लाइव आया था और आज भी लाइव आया हूं। और मैं आपको बहुत सारी चीजें ऐसी बताना चाह रहा हूं कि जिससे आप लोग समझे उस बात को, आप लोग अपने क्षेत्र में उस बात को रखें कि आखिर हमें आज आंदोलन की दिशा को बदलने की जरूरत क्यों है। आपने देखा होगा कि हर किसी भी गांव में अगर हम लोग जाते हैं, देखते हैं, तो वहां पर वहां पर क्या होता है कि गांव के जो रसूखदार लोग हैं उनके पास जब बहुत सारी जमीन होती है, लेकिन हमारे पास नहीं। आखिर में ये जो गुना में जो जगनपुर जो चौक जो गांव है, जहां पर जो हमारे दलित भाइयों को, दलित दंपति को इसलिए मारा गया कि वो सरकारी जमीन पे खेती कर रहे थे। आखिर इन पुलिस वाले जो एक जो ऊना में जो गुंडे थे, जिन्होंने दलितों को नंगा करके मारा था हाथ बांधकर, और इन लोगों ने वर्दी पहनकर मारा, तो इनमें और उनमें कोई अंतर नहीं है, सिर्फ अंतर है वर्दी का। और वर्दी का हम सम्मान करते हैं क्योंकि हम बाबा साहब के बच्चे हैं और संवैधानिक तरीके से हम बात करते हैं, लेकिन हमें इतना मजबूर ना करो आप। जिस प्रकार से पुलिस ने बर्बरता बताई है, अगर बताई, सवाल मैं आपके बीच में छोड़ के जाऊंगा, सवाल एक सवाल कि अगर अगर यही व्यक्ति अगर सवर्ण होता, यही व्यक्ति अगर अपर कास्ट हिंदू होता, तो क्या इसके साथ में इस प्रकार की बर्बरता होती? नहीं होती कभी भी। साथियों इन प्रकार की बातों पर आप ध्यान दें। आज हमारी भीम आर्मी की टीम गुना पीड़ित परिवार से मिलने के लिए गई और वहां जाकर उन लोगों से मिले और हॉस्पिटल में हाल चल जाना। वहां पर आईजीडीआई सभी लोग आए थे, वहां पर सभी से बात की और इस पर राजनीति बहुत हो रही है, इस पर राजनीति बहुत ज्यादा हो रही है, लेकिन उनके परिवारों को लेकर कितने भी, भी प्रकार के जो नेता हैं परिवार के साथ में न्याय करने की बात नहीं कर रहे हैं। भीम आर्मी की जो हमारी टीम है, हम ये डिमांड करते हैं कि मुख्यमंत्री साहब आपने ASP कलेक्टर आईजी को हटा दिया, आपने जो संबंधित जो आरक्षक थे, जो कांस्टेबल थे, पुलिस वाले, उनको आपने लाइन अटैच कर दिया। लेकिन हमारी डिमांड ये है कि उनको बर्खास्त किया जाए, ताकि जब वो घर पर बैठे तो तब तब सोचे कि हमने लठ चलाकर, लाठी चार्ज करके या उनको बर्बरता रूप से मारा दलितों को, ये हमने अन्याय किया है। इस बात को समझें, ये हमारी डिमांड है। दूसरी डिमांड हमारी ये है कि जो संबंधित जो परिवार है, इस चीज को लेकर हम अभी पूरे प्रदेश भर में प्रोटेस्ट भी करेंगे और जरूरत पड़ी तो चंद्रशेखर भाई आजाद, हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष रविंद्र सिंह जी मौजूदा इस घटना स्थल पर आएंगे और पीड़ित परिवार से मिलेंगे। लेकिन हम ये आपसे कहना चाहते हैं कि जिस प्रकार से उस परिवार के ऊपर बर्बरता हुई, ये सरासर अन्याय है, असंवैधानिक है। आखिर वो कौन सी शक्तियां हैं जो दलितों के ऊपर अट्रोसिटी करने की इजाजत देते हैं? आखिर पुलिस को कानून में हाथ, कानून हाथ में लेने की जो बात है या उनको शक्ति ये, ये किसने दी, इस बात को हमें समझना पड़ेगा। मौजूदा सरकार में, मौजूदा हालातों के अंदर डेढ़ सौ दलित, डेढ़ सौ आदिवासियों के घर तोड़े जाते हैं। अभी उज्जैन के अंदर एक घटना घटित होती है, वहां पर आदि दलितों को प्रसाद देने के नाम पर मारा जाता है, कहीं पर घोड़ी पर बारात निकालने पर मारा जाता है। मैं आपको ये बात इसलिए बता रहा हूं कि हम लोग ग्राउंड जीरो पर काम करते हैं। ये बातें आपको नेशनल टीवी के जो बड़े-बड़े चैनल हैं, जो गोदी मीडिया के जो, जो चैनल है, वहां पर आपको ये बात सुनने को नहीं मिलेगी, क्योंकि वो बात सिर्फ वो करते हैं जहां पर राजनीति होती है, वो बात सिर्फ वो बात करते हैं जहां पर उनके आका की जय जयकार होती है। साथियों, सोशल मीडिया पर आप लोग जुड़े ज्यादा से ज्यादा और इस वीडियो को शेयर करें, क्योंकि ये आवाज ही आपकी आवाज है। अगर आपने इस आवाज को दबा दिया तो मुझे नहीं लगता कि फिर दूसरी आवाज हमारे लिए कोई आएगी। साथियों, हम लोगों ने डिमांड ये रखी है कि पीड़ित परिवार के साथ में जो जिस जहां पर जो जमीन वो खेती उगा रहे थे, जहां पर वो, वो बटाई खेती कर रहे थे, वो खेती उनके नाम से की जाए। पीड़ित परिवार के लिए, उनके बच्चों के लिए गुना में, शहर में रहने के लिए अच्छा एक आवास दिया जाए, साथ ही उनकी एजुकेशन की व्यवस्था अच्छी की जाए ताकि बच्चे पढ़ सके, और वो जमीन, वो जमीन उनके नाम से की जाए। मान्यवर साहब कांसीराम का जो नारा था, मान्यवर साहब का जो नारा था कि जो जमीन सरकारी वो हमारी है, हमें उस पे कब्जा करना पड़ेगा। अपने आप को मेंटली आप प्रिपेयर तैयार करें। आखिर सवर्णों ने ऐसा क्या कर दिया आजादी के बाद में कि उनके पास में हजारों एकड़ जमीन है, सैकड़ों एकड़ जमीन है, और दलितों के साथ में पास में कोई जमीन नहीं है।
हैं? एससी, एसटी, ओबीसी, आदिवासी के जो लोग हैं वो भटक रहे हैं। अब हमें साथियों इस प्रकार की मुहिम चलाना पड़ेगी और जो सरकारी संस्था है वो हमारी है, इस पर भी हमें ध्यान देना पड़ेगा। सबसे बड़ा आंदोलन हमें जमीन और शिक्षा पर करना पड़ेगा। हमें अपने आप को मेंटली प्रिपेयर करना पड़ेगा, तैयार करना पड़ेगा। जहां पर भी अगर किसी गांव के अंदर किसी के पास जमीन नहीं है, रहने के लिए जमीन नहीं है, तो जहां पर भी सरकारी जमीन दिख रही है उस पर कब्जा करे और रहे। सरकार से हम लोग निपट लेंगे बाद में। इस प्रकार की हमें मुहिम छेड़ना पड़ेगी, नहीं तो जिस प्रकार से गुजरात में ऊना कांड हुआ था, मध्य प्रदेश में गुना कांड हुआ है, हो सकता है कि अगली बार आपका नंबर हो। तो साथियों इन सब चीजों को आप लोग ध्यान दें। और मेरे भीम आर्मी के साथियों से मैं कहना चाहता हूं आप लोगों से कि आप लोग जहां पर भी स्ट्रगल कर, संघर्ष कर रहे हैं, आप लोग संघर्ष करें और इस संघर्ष की जो हमारी जो गाथा है इसको आप आगे बढ़ाएं। साथियों, पूरे देश के अंदर दलितों पर जो पुलिस की जो गुंडागिर्दी है, जो वर्दीधारी जो गुंडे हैं, इन लोगों ने जिस प्रकार से हमारे भाइयों पर अट्रोसिटी की है, उनको जातिसूचक गालियां दी हैं, उनको मारा है, पूरा देश देख रहा है। वो पूरा देश एक ही डिमांड कर रहा है कि ऐसे गुंडों को फांसी की सजा दिलाई जाए। आप मुझे बताइए कि जो विक्टिम है, जिनको इन्होंने मारा है, उल्टा उन्हीं के ऊपर पुलिस ने एफआईआर दर्ज कर दी है। तो मध्य प्रदेश के डीजीपी साहब विवेक जोरी जी, इस एफआईआर को निरस्त करने का आप लोग काम करें। ऐसा नहीं हो कि फिर हमें सड़कों पर आना पड़े। आप बताइए, मध्य प्रदेश में अगर आप आंकड़ा निकालेंगे शिवराज सिंह चौहान साहब, आपकी 2003 से सरकार है अभी तक। 2003 में जो पट्टे मिले हैं दलितों को, आदिवासियों को, उन पट्टों पर आज तक भी कब्जा नहीं मिला है। उन पट्टों पर आज तक भी वो परिवार जमीन नहीं कर रहा है। हमें सोचना पड़ेगा। अब साथियों, अपने आप को तैयार करें। और मान्यवर साहब का जो कांसीराम का जो नारा है, जो जमीन सरकारी है वो जमीन हमारी है, जो संस्था सरकारी है वो संस्था हमारी है। हमें इस ओर ध्यान देना पड़ेगा, क्योंकि इस देश का मुखिया हर चीज को प्राइवेट कर रहा है, हर चीज को निजीकरण कर रहे हैं। चाहे ट्रेन देख लो, चाहे बीएसएनएल देख लो, सभी संस्थाएं प्राइवेट की जा रही है। तो इन सब चीजों का हमें फोकस करना पड़ेगा भाइयों, नहीं तो हो सकता है कि हमारी आने वाली पीढ़ी गुलाम होगी। आने वाली पीढ़ी को गुलाम होने से बचाने के लिए आपको संघर्ष करना पड़ेगा, नहीं तो कल आप हो सकते हैं इस चीज को लेकर।
और साथियों, मैं इसलिए लाइव आया था आज खास करके कि हमारी भीम आर्मी की टीम, जो हमने कल आपसे प्रॉमिस किया था कि हमारी भीम आर्मी की टीम पीड़ित परिवार से जाकर मिलेगी, तो आज जाकर मिली, पीड़ित परिवार से मिली, हाल चाल जाना और उनको भरोसा दिलाया कि आपके साथ में चाहे कोई खड़ा हो या ना हो, लेकिन ये भीम आर्मी आपके लिए खड़ी रहेगी और पहली पंक्ति में खड़ी रहेगी। और जरूरत पड़ी है अगर अपनी जान को कुर्बान करने की, तो हम लोग आपके लिए अपनी जान भी कुर्बान करेंगे, लेकिन सरकार की तानाशाही के सामने हम लोग बिल्कुल भी झुकने का काम नहीं करेंगे। अब माननीय शिवराज सिंह चौहान साहब इस बात को सुन ले आप ध्यान से कान खोलकर। अब हम लोग सहन करने वाले नहीं हैं। रीवा के अंदर डेढ़ सौ आदिवासियों के परिवार के घर तोड़े गए। सिंगरौली जिले में हमारी जो एक बहन है रीता, उसके साथ में सामूहिक दुष्कर्म किया जाता है। उसके बाद में जब वो एफआईआर कराने के लिए जाता है, जाते हैं उसके परिवार के लोग, तो एफआईआर नहीं होती है। आखिर ये क्या हो रहा है? तो हमने दो प्रकार की डिमांड रखी है साथियों, आपको एक पूरे सर्कुलेट के माध्यम से ज्ञापन की प्रतिलिपि मिल जाएगी। हमने ज्ञापन तैयार कर चुके हैं हम लोग पूरे प्रदेश के अंदर गुना की जो घटना है, जो दलित उत्पीड़न है, जो पुलिस की जो वर्दीधारी जो गुंडे की जो गुंडागिर्दी है, इस गुंडागिर्दी के विरुद्ध इसको सबक सिखाने के लिए हमने एक प्रोफार्मा तैयार किया है। आप उस प्रोफार्मा को सभी जगह आप देने का काम करेंगे और ये डिमांड करेंगे संबंधित जितने भी सत्तर पुलिस अधिकारी थे, कर्मचारी थे, उन सबको सस्पेंड किया जाए, इन सबको बर्खास्त किया जाए। ट्रांसफर करने से कुछ नहीं होगा, क्योंकि जिस प्रकार से जिस प्रकार से इन लोगों ने वहां पर एट्रोसिटी की है, ये लोग जहां पर भी रहेंगे वहां पर एट्रोसिटी करेंगे हमारे लोगों के ऊपर। तो साथियों, इन सब चीजों को आप लोग फोकस करें और तैयारी करें अपने क्षेत्र में। जरूरत पड़ी तो गुना की धरती पर, गुना की धरती पर पीड़ितों को न्याय दिलाने के लिए हमारे भीम आर्मी के संस्थापक एडवोकेट चंद्रशेखर आजाद जी भी वहां पर पहुंच सकते हैं। तो सरकार इस बात को सुन ले ध्यान से कान खोलकर, नहीं तो अगर चंद्रशेखर भाई आजाद गुना की धरती पर आ गए तो पूरा गुना हिल जाएगा, पूरा मध्य प्रदेश हिल जाएगा। इस बात को समझे आप लोग। तो हम चाहते हैं कि परिवार को न्याय मिले, परिवार के साथ में बर्बरता करने वाले पुलिसकर्मियों को सस्पेंड किया जाए, ट्रांसफर नहीं, सस्पेंड किया जाए। ट्रांसफर तो जहां पर जाएंगे वो लोग वहां एट्रोसिटी करेंगे उनके ऊपर, तो उनको सस्पेंड किया जाए, संबंधित जमीन पीड़ित परिवार के, के नाम से की जाए और उनके लिए 25 लाख 50 लाख का मुआवजा दिया जाए और गुना के अंदर घर आवास दिया जाए। और एक प्रमुख मांग, मध्य प्रदेश के अंदर मध्य प्रदेश में दलितों आदिवासियों पर अट्रोसिटी रुकने का नाम नहीं ले रही है। चाहे वो छुआछूत, आप लोग देखेंगे छुआछूत हो, चाहे बारात निकालने की बात पर हो, चाहे खेत पर जाने के लिए रास्ते देने की बात हो, चाहे फसल काटने की बात हो, हर चाहे स्कूल जाने की बात हो, तो हर घड़ी पर हर स्टेज पर दलितों के साथ आदिवासियों के साथ में एट्रोसिटी हो रही है। तो हम लोग अब मांग करेंगे सरकार से कि कर्नाटक सरकार की तर्ज पर कर्नाटक राज्य मध्य प्रदेश के अंदर भी दलित आदिवासी लॉ बोर्ड बनाया जाए और जितने भी केसेस हैं दलित आदिवासी लॉ बोर्ड के माध्यम से रखे जाएं, ताकि जो जो भी हमारी सुनवाई हो, पैरवी हो, वो अच्छे से हो, उस बोर्ड में हो। और दूसरी मांग, गुना कांड की जांच करने के लिए एक उच्च स्तरीय कमेटी बनाई जाए जिसमें सरकार का एक भी व्यक्ति ना हो, सरकार की एक भी व्यक्ति की टीम ना हो, उसके अंदर रिटायर्ड जज और उच्च न्यायालय के जो मौजूदा जज हैं उनको रखा जाए, ताकि जिस प्रकार से अन्य प्रकार की जो पिछले जो कांड हुए हैं उनमें जो जांच है नहीं हुई सही तरीके से, वो जांच हो। साथियों, आप लोग तैयारी करें और हमें हमें हमारे बहुजन महापुरुषों का संघर्ष जो हमें विरासत में मिला है, इस संघर्ष को हमें आगे बढ़ाना है और संघर्ष के दम पे हमें राज करना है। साथियों, जिंदा को हमें पांच साल का इंतजार नहीं करती, उन्हें जो सामने परिस्थिति होती है उस परिस्थिति पे ही उनको काम करना पड़ता है। तो आप लोग जिंदा कौमें हैं, मुझे गर्व है आप सभी भाइयों पर। अलग अलग तहसीलों में, अलग अलग ब्लॉकों में, अलग अलग जिलों में, अलग अलग संभागों में, अलग अलग राज्यों में आप लोग काम कर रहे हैं। तो इस संघर्ष की जो घड़ी है इसको आगे बढ़ाएं और अपने अपने स्तर पर मूवमेंट जारी रखें। और गुना के जो विक्टिम है, जो हमारे भाई हैं, उनको तो हम न्याय दिलाकर रहेंगे, चाहे इसके लिए हमें हमें हमारी जान की भी कुर्बानी क्यों ना लगानी पड़े साथियों। तो इस वीडियो को आप लोग शेयर करें, क्योंकि गोदी मीडिया उन्हीं लोगों को बुलाता है इंटरव्यू के लिए जो उनके आकाओं की बात करता है। अगर हम लोग सही बात कहते हैं तो हमें किसी भी प्रकार के मीडिया में जगह नहीं दी जाती है। हमेशा anti Dalit, anti Adivasi, anti OBC, anti Muslim और एंटी महिलाएं बातें ये लोग बताते हैं। साथियों, आप लोग इस वीडियो को शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा, और आप लोगों ने मेरी बात को सुना उसके लिए आपको धन्यवाद। जय भीम, जय भीम आर्मी। और इस वीडियो को आप लोग शेयर करें। जय संविधान।